Hello Friends, आज हम सीखने वाले हैं index match. ये interview के पर्पज़ से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और हर interview में पूछा जाता है। इसमें क्या होता है, जैसे वी लुकअप में हम क्या करते हैं, कॉलम का डेटा उठा सकते हैं, एच लुकअप में हम रोज़ का डेटा उठा सकते हैं, index match से हम एक साथ रो कॉलम दोनों का डेटा उठा सकते हैं और इसमें कोई कंडीशन नहीं होती कि बैकवर्ड नहीं चलेगा या फॉरवर्ड नहीं चलेगा, तो इसमें वन टाइम में सारा डेटा उठा सकते हैं। सपोज़ मेरे पास ये एजेंट आईडीज़ हैं एट, इनका डाटा चाहिए मुझे कितने कॉलम्स में, इलेवन में, और एक बार में चाहिए और मुझे कॉलम का रेफरेंस भी चेंज ना करना पड़े, जैसे हम लिखते हैं ना वी लुकअप में two comma two comma three ऐसे करके, तो वो ना करना पड़े, तो उसके लिए हम index match यूज़ करते हैं। तो कैसे करते हैं देखते हैं। सबसे पहले इक्वल टू index, अब ये पूछ रहा है एरे, एरे में हमारा जो डेटा है वो पूरा सेलेक्ट कीजिए, एफ फोर फ्रीज कीजिए, कोमा। अब वो पूछ रहा है row number, row number match करने के लिए तो हम match लिखेंगे। अब वो बोल रहा है लुकअप वैल्यू, लुकअप वैल्यू के लिए हमें जो जिससे लुकअप चाहिए, हमें एजेंट आईडी से चाहिए, एफ फोर कीजिए। अब एफ फोर में ए टू हमारा फ्रीज हो गया है, लेकिन हमें टू के बाद थ्री भी चाहिए, फोर भी, फाइव भी, ऐसे चलाना है, तो ए, ए कॉलम तो फ्रीज करना है लेकिन टू नहीं करना, तो टू के आगे का डॉलर हम हटा देंगे। तो अब ये सिर्फ ए फ्रीज है, टू फ्रीज नहीं है। अब वो पूछ रहा है लुकअप एरो एरे, यानी कि ये जो एजेंट आईडी है किस में आपको फाइंड करानी है, तो मास्टर डेटा में गए, ये रही हमारी एजेंट आईडी, इसको पूरी को सिलेक्ट करके एफ फोर कर देना है, कोमा। अब वो पूछ रहा है लेस देन एग्जैक्ट, तो एग्जैक्ट match चाहिए होता है तो उसके लिए ज़ीरो लिखते हैं, ब्रैकेट क्लोज, फिर कोमा करना है। अब वो कॉलम, अब कॉलम जैसे ए बी सी डी इनको भी match कराना है हमें, तभी हमें हमारा करेक्ट डेटा आएगा और एक बार में सारा आएगा। उसके लिए एक, एक match और लगाएंगे, match. लुकअप वैल्यू पूछ रहा है वो, लुकअप वैल्यू के लिए हमें जिस सपोज ये एजेंट नेम है, इससे हमें लुकअप लगाना है अब, क्योंकि एजेंट नेम इस, इस एजेंट आईडी का ये जो एजेंट नेम है वो आना है चाहिए, तो इसलिए हमने एजेंट नेम सेलेक्ट करा। इसको भी हम एफ फोर से फ्रीज करेंगे। अब एजेंट नेम के बाद है ज्वाइनिंग डेट स्टेटस, यानी कि हमारी ये जो रो है बढ़ रही है, यानी कॉलम जो है हेडिंग है वो बढ़ रही है, बी के बाद सी हो रहा है, डी हो रहा है, तो हमें क्या करना है, ये रो तो हमारी वन ही रहे, ये वन है ना, वन रो वन, लेकिन कॉलम चेंज होता रहे, तो इसमें क्या है, तो हमें वन को फ्रीज करना है, बी को कॉलम्स को नहीं करना, तो उसके लिए हमें ये बी के आगे वाला डॉलर हटा देंगे। इससे क्या होगा, कॉलम बी सी डी अपने आप चेंज होगा, लेकिन रो वन ही रहेगा। अब कोमा पूछ रहा है लुकअप एरे, लुकअप एरे में हमें मास्टर शीट की हमें हेडिंग सेलेक्ट करनी है और इसको हमें सिंपल एफ फोर से कर देना है, इसमें हम कुछ चेंज नहीं करेंगे। कोमा एग्जैक्ट match के लिए ज़ीरो, ब्रैकेट क्लोज, दो बार ब्रैकेट क्लोज, क्योंकि दो बार ओपन करें हमने। अब एक बार हम एफ टू करके देख लेते हैं। index मास्टर डेटा में हमने ए वन से जितना भी डेटा है उसको फ्रीज किया है। देखिए दो दो डॉलर लग रहे हैं, ए के आगे भी, वन के आगे, एल के आगे, और जो भी अमाउंट है वन, जो भी हमारा टोटल एंट्रीज है वन थ्री सिक्स वन उसके आगे। तो ये सही है। match ए टू, अब ए टू में हमने ए को कॉलम ए को हमने फ्रीज किया है, टू को नहीं किया। टू के बाद थ्री भी चाहिए, फोर फाइव सिक्स ऐसे डेटा चाहिए हमारे को, तो ये सही है। दूसरा है मास्टर डेटा में बी वन से B one three six one ये हमने फ्रीज किया है, वो भी सही है। दूसरा जो match लगाया हमने उसमें बी वन सेलेक्ट करा है हमने फ्रीज। बी में हमने क्या इसको फ्रीज किया है, वन को, यानी रो वन को किया है, कॉलम्स को नहीं किया। तो बी के बाद सी डी ई एफ ऐसे चलेगा। सही है ये हमारा, ठीक है, परफेक्ट। अब इसको कॉपी करके एक बार में अगर मैं पेस्ट करूँगा तो ये हमारा सारा डेटा आ जाएगा। देखिए आ गया सारा डेटा वन टाइम में। और दूसरी चीज़ इसमें बेनिफिट क्या होता है, जैसे वीलुकअप बैकवर्ड नहीं चलता, इसमें ऐसा कुछ दिक्कत नहीं होती। अब मास्टर डेटा में आप जाके देखेंगे तो जो ये है हमारा एजेंट नेम, ये एजेंट आईडी से पहले है। वीलुकअप में अगर हम लगाते तो इसमें इसकी वैल्यू आती नहीं। ऐसे ही कितनी भी वैल्यूज़ हो सकती हैं उससे मतलब नहीं है। क्यों? क्योंकि ये कॉलम वाइज match कराता है। पहले कॉलम देखेगा एजेंट नेम, उसके बाद एजेंट आईडी, फिर जो वैल्यू है वो दे देगा। सपोज ए टू की वैल्यू या ए सिक्स की, ऐसे करके ये आपको दे देगा। आप एफ टू करके देख भी सकते हो। ये देखिए, ये तो हो गया एक यूज़ डेटा लाने के लिए। एक, एक दूसरा यूज़ होता है जो एम आई एस पर्पज़ के लिए होता है। वो क्या होता है, सपोज़ मैं आपको दिखाता हूँ। मैंने एक डेटा बनाया है, सैम्पल डेटा। आ जाते हैं। ये मेरे पास ईयर्स हैं two thousand six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. ये मेरा प्रॉफिट है, बुकिंग है, ये एरर है। अब यहाँ पे मैंने डेटा वैलिडेशन से ईयर्स लगा दिए two six seven eight nine ten eleven twelve thirteen, और यहाँ है मैं, मैंने कैटेगरी डाल दी है। सपोज ये देखिए प्रॉफिट बुकिंग एरर। अब मैं चाहता हूँ जब मैं प्रॉफिट चेंज करूँ तो वो अपने आप प्रॉफिट में 2012 की जो भी होगा अमाउंट वो ले ले, और जैसे ही मैं इसको चेंज करूँ एरर 2012 में जितनी एरर है वो ले ले, और जैसे ही मैं इसको बुकिंग चेंज करूँ वो ले ले, और यहाँ पर अगर मैं ईयर चेंज करूँ तो उसको सपोज 2012 में बुकिंग 548 है, मैं 2013 में देख लेता हूँ तो देखिए 2013 में 236 हो गई, 2013 में छत्तीस सौ छत्तीस। तो ये एक यूज़ होता है, ये एम आई एस पर्पज़ के लिए होता है। ये भी हम देख लेते हैं कैसे यूज़ होता है। यहाँ लगाते हैं, सबसे पहले आता है index. अब सेम वही प्रोसेस, एरे पूछ रहा है, पूछ रहा है वो एरे के लिए हमें ये पूरा डेटा सिलेक्ट करना है, एफ फोर कोमा। अब पूछ रहा है वो रो रो नंबर यानी कि रो रोज़ हमारी क्या है, ये है रोज़, ये टू थ्री फोर फाइव यानी कि इसमें हमारी ईयर्स हैं। तो उसके लिए हमें क्या match लगाना पड़ेगा, एक match. लुकअप वैल्यू पूछ रहा है क्या है, लुकअप वैल्यू हमारा ये है, क्योंकि ये चेंज करेंगे हम दो हज़ार छः, दो हज़ार छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, ये हम चेंज करेंगे। कोमा लुकअप एरे पूछ रहे हैं, अब दो हज़ार छः सात किसमें है, वो हमारा इसमें है यानी कि ईयर्स में है, तो इसको सिलेक्ट कर लीजिए, F four comma zero same. अब वो कॉलम नंबर पूछ रहा है, यानी कि कॉलम भी match कराना पड़ेगा, एक कॉलम में प्रॉफिट है, दूसरे में बुकिंग, तीसरे में एरर, तो उसके लिए एक match और लगाएंगे। अब पूछ रहा है लुकअप वैल्यू क्या है हमारी, तो वो ये है, यानी कि यहाँ पर हम चेंज करेंगे इसको, यहाँ पर कोई भी बुकिंग करेंगे, प्रॉफिट करेंगे उसके हिसाब से। फिर है कोमा एरे function, अब ये जो बुकिंग है वो किस में है, वो हमारे इसमें है, इस, इस हेडिंग में है, तो इसको सिलेक्ट करके एफ फोर कीजिए, comma zero bracket close bracket close enter. ये कुछ और ओपन हो गया, एंटर। अब देखिए बुकिंग के बाद प्रॉफिट चेंज किया तो ये प्रॉफिट आ गया। यहाँ पे मैंने एरर सेलेक्ट किया, एरर आ गया। ट्वेंटी थ्री पॉइंट सिक्स इसलिए आ रहा है कि मैंने राउंड फिगर नहीं किया हुआ, ऊपर वाले को राउंड फिगर किया है, इसको भी कर देते हैं। अब देखिए दो हज़ार तेरह की जगह बारह करता हूँ, अपने आप चेंज हो रहा है। ग्यारह करा, दो हज़ार ग्यारह में देखिए नाइन्टी नाइन एरर्स हैं। तो इस तरह से हम इसको डायनामिक बनाते हैं अपने, अपनी एम I S के लिए। बहुत इंपॉर्टेंट function है index match और थोड़ा ट्रिकी भी है, तो ये सीखना बहुत ज़रूरी है। Thank you.